आज हम बनाने वाले हैं बास्केट चाट इसके लिए हमें थोड़ी तैयारी पहले से ही करनी होगी जैसे कि हमने आलू को बोईल करके रखा था उसको स्मेश कर लिया है उसमें स्वाद अनुसार नमक थोड़ा जीरा पाउडर और थोड़ा चाट मसाला डाल देंगे इसी तरह से काले चने को भी हमने बोईल करके उसमें भी थोड़ा नमक थोड़ा जीरा पाउडर और जाट मसाला एक कर दिया है मसालो को हम अच्छी तरह से मीक्स कर लेंगे अब हम दही घर की जो फ्रेश होती है उसमें थोड़ा नमक और थोड़ी शुगरेड करके उसको मीक्स कर लेंगे एक प्लेट में हम बासकेट पूरी को रेंज कर लेंगे इसमें हमारा पोटेटो का मसाला थोड़े थोड़े चने डाल देंगे अब हम इसमें खजुर इमली की चटने डाल देंगे उपर से हमारे तया की हुई दही डाल देंगे उपर से थोड़ी थोड़ी ग्रीन चटनी डाल देंगे जो हमने धन्ये और ग्रीन मिर्स से बनाई है अब हम इसमें लसून की चटनी डाल देंगे अब हम इसमें थोड़े थोड़े फाइनली जोब ओनियन डाल देंगे थोड़ा सा चाट मसाला स्प्रिंगल कर लेंगे गार्निस्टिंग के लिए हमुष में थोड़ी सी सेव और धन्या डालके उसको गार्निस कर लेंगे तो रेडी हैं हमारी बैस्केट चाट अगर आपको हमारी ये रिस्पी पसंद आए तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारी चेनल को सब्सक्राइब करें थेंक यू